अभी जीडियो साब ने कुछ योजनाय बताई जो अंतिम बाइदान पर पेटे व्रक्ति के लिए सरकार के द्वारा दी गई गई जैसे शोचाले नहीं हुआ कि पहले इस गाओं में हर घर में शोचाले नहीं हुआ करता हो और महलाओं के साथ दिक्त क्या होती है ऐसी हो इस्तिती में कि या तो पौफटने से पहले कि सूर निगलने से पहले कि या सूर अस्थ होने के बाद शोच के लिए जाया करता है बड़ी अटपटी इस्तिती दे समाज में किसने चिंटा की इस पहले कि इन की इस जो इस्तिती से इनको बारा जाए और घरगर शोचाले दिया जाए किसने की आप बताईए कोई बता सकता आप में जाए आपके बोल रही है मनी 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 मोझे जी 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 आपके बारे में यहां तक सोचा है और उसका नाम लेने में आप में देष्टा खो रही है। जाने इससे पहले जिन घरों में घ्येस नहीं थी तो चूना जलाती है कि लाग। कितना थूआ पे फेफड़ों में जाता था। आपों में जाता था। आप फिर्डे खराब झालतЫ याने एक दिन में इतना थूआ फेफड़ों में जाता था जो सौ सिगरेट पीता है विक्ती कोई आत्मी उतना धुआ जाता है कितना बड़ा नुक्सान किसने सोचा इसके बारे बोधी ऐसे ही जहां घर नहीं थे कई योगे खुले आसमान में या कच्छे घर थे उनको पक्ता घर मिले वो अभी एक अच्छे घर में रह सके यह भी मोधी जी नहीं सोचा